आदाब, नमस्कार, रेड माइक में आपका स्वागत है। दिल्ली में वोटिंग हो चुकी है, लेकिन एक मसले पर चर्चा नहीं हुई जिस पर चर्चा भी होनी चाहिए थी और उस पर एक्शन भी होना चाहिए था। हमें लगा थोड़ी देर हो गई है, लेकिन भले ही देर थोड़ी ज्यादा हो गई है, लेकिन ये बात आप तक पहुंचाना बहुत जरूरी है। BJP ने प्रचार का एक अनूठा जरिया ढूंढ लिया, क्योंकि आप सबको पता है कि प्रचार जो है वो बंद हो जाता है एक दिन पहले पोलिंग के। तो अगर दिल्ली में 24 तारीख 25 तारीख को पोलिंग है तो प्रचार 23 तारीख को बंद हो गया। तो BJP ने क्या किया, आपको पता ही है कि चुनाव आयोग ने 3 दिन पहले कहा कि राजनीतिक दल भगवान के नाम पर वोट मांगना बंद करें, ये कहा चुनाव आयोग ने। लेकिन चुनाव आयोग के इस बयान की धज्जियां उड़ाते हुए भगवान के नाम पर दिल्ली ने, दिल्ली में BJP ने वोट मांगने के कई कई तरीके नए आजमाए। अब ये देखिए, एक झोला हम आपको दिखा रहे हैं, पैकेट है, इसमें लिखा हुआ है जय श्री राम, जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे। ये पैकेट हमें मिला कहां से? ये पैकेट मिला हमें मयूर विहार से। हम लोग, हम लोग अपने दफ्तर से निकले कुछ सामान लाने के लिए, तो जो मयूर विहार में पास में मार्केट है वहां से हमने खाने की कुछ चीज ली। जब खाने की कुछ चीज ली तो हमें दुकानदार ने इस बैग में, जिसमें लिखा है जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे, इस बैग में भरकर वो सामान दिया। तो हम लोगों ने पूछा कि इस बैग में भरकर ये सामान क्यों दिया है आपने, ये बैग आपके पास कहां से आया? तो उन्होंने कहा कि BJP के वर्कर आकर के ये बैग्स हमें दे गए और उन्होंने कहा कि इसमें डाल करके सामान दें। तो हमने बोला कि फिर आपको नहीं देना चाहिए क्या? भगवान राम लिखा हुआ है, भगवान राम लिखे हुए बैग में क्या आप खाने पीने की चीजें, चिकन मटन, अंडा, फिनाइल, ये सब सारी चीजें डाल के देंगे? उन्होंने बोला नहीं नहीं ये तो नहीं देंगे, लेकिन ये बैग जरूर दे गए हैं, लेकिन हम लोग चाहते हैं खत्म हो जाए, पड़े पड़े ऑफिस में या, या दुकानों में क्या करेंगे। तो BJP के कार्यकर्ताओं ने क्या किया कि ऐसे बैग्स पूरी दिल्ली में दुकानों में, रेड़ी में, पटरी में ला करके दे दिए, ताकि जो इन झोलों के जरिए उनका भगवान राम के नाम पर वोट मांगने का एजेंडा घर घर तक पहुंच जाए।
अब सोचिए कि कुछ पॉश जगहों पर भी लोगों को ऐसे झोले दिए जा रहे हैं सामान पर, तो चुनाव आयोग जो बयान दे रहा है कि भगवान के नाम पर वोट ना मांगा जाए, उसका क्या? सिर्फ झोले ही नहीं, हम लोग जब पोलिंग वाले दिन कवरेज कर रहे थे तो कई जगहों पर उत्तर पूर्वी दिल्ली, पूर्वी दिल्ली में ये पोस्टर्स लगे हुए थे, जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे। BJP का इसमें सिंबल है नहीं, तो टेक्निकली चुनाव आयोग को जांच करनी होगी। अब चुनाव आयोग जांच कैसे करेगा? चुनाव आयुक्त, मुख्य चुनाव आयुक्त तो शेरो शायरी करने में लगे हुए हैं। अब उनके आदेश की इस कदर धज्जियां उड़ रही हैं, कोई संज्ञान में लेने वाला नहीं। और जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे कि पूरा प्रचार दिल्ली में किया गया कि पूरा चुनाव सांप्रदायिक हो जाए, ध्रुवीकरण हो, और खासकर उसका प्रयत्न किया गया उत्तर पूर्वी दिल्ली की सीट, जहां पर कन्हैया कुमार लड़ रहे हैं चुनाव मनोज तिवारी के खिलाफ। इस पूरे मामले पर ह्यू एंड क्राई भी हुआ, तमाम पत्रकारों ने, congress ने, आम आदमी पार्टी के लोगों ने ईसीआई को टैग करके शिकायत भी की, लेकिन चुनाव आयोग ने अब तक इस पर कोई संज्ञान नहीं लिया है। खैर, संज्ञान तो क्या ही लेंगे, अब तो चुनाव भी हो गया है। चुनाव से पहले दिल्ली पुलिस और जो जोनल मजिस्ट्रेट होते हैं, रिटर्निंग ऑफिसर्स होते हैं, जिनका ये दायित्व होता है कि चुनाव फ्री एंड फेयर हो, जो आचार संहिता है, आदर्श आचार संहिता, मॉडल कोड ऑफ कॉन्डक्ट का पालन कराया जाए, उसमें पूरी तरीके से प्रशासन, सिस्टम और चुनाव आयोग ध्वस्त रहा। उनकी खुद की दी गई गाइडलाइंस उनके अधिकारियों ने फॉलो नहीं की। यहां तक कि सोशल मीडिया पर वो तमाम वीडियो viral हैं जिसमें बूथ के अंदर जाकर के, स्कूलों में जाकर के BJP वाले पर्चे बांटते हुए नजर आए। वैसे ये जो आप सुन रहे हैं, जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे, ये गाना BJP के प्रचारों में, BJP के रोड शो में आपको खुद खूब बजता नजर आ जाएगा। कन्हैया मित्तल नाम के एक गायक हैं, उन्होंने ये गाना गाया, जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे, राम मंदिर के संदर्भ में, जो कि 2022 के विधानसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश के बहुत viral हुआ। और यही पोस्टर्स सिर्फ दिल्ली में ही नहीं, हम हमने देखा है कि पंजाब में भी ऐसे पोस्टर्स लग रहे हैं, जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे। और पंजाब में भी एक साइजेबल हिंदू पॉपुलेशन है सिखों के अलावा।
जिसमें BJP सेंधमारी करने की कोशिश कर रही है, अपना वोट शेयर बढ़ाने की कोशिश कर रही है। पूरा का पूरा प्रचार दिल्ली में आप देखेंगे, पोलिंग के एक दिन पहले वीरेंद्र सचदेवा जो दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष हैं, उन्होंने भी राम को लेकर के कि तो congress रामद्रोही है, इन्होंने राम मंदिर का विरोध किया, वही राम मंदिर, राम मंदिर, राम मंदिर, राम मंदिर, राम मंदिर, राम मंदिर और राम मंदिर। दस साल में जो सात के सात सांसद हैं दिल्ली में, उन्होंने क्या किया दिल्ली के लिए? उसके जवाब देने की बजाय जो राम को लाए थे हम उनको लाएंगे। कितनी बड़ी विडंबना है कि दस साल सत्ता में रहने के बाद भी सत्ता में पहुंचने का रास्ता BJP के लिए राम के रास्ते ही है, भगवान राम के रास्ते है। और ये जो पूरा प्रचार है इसको लेकर के, क्योंकि कन्हैया कुमार से कुछ चीजें चिपकी हुई हैं कि वो टुकड़े टुकड़े गैंग वगैरह वगैरह, इस पूरे मामले में मुकदमा रहा, कुछ साबित नहीं हुआ, पर परसेप्शन भी तो है ना। तो उस परसेप्शन के आधार पर ये जो राम को लाए थे हम उनको लाएंगे, सारा प्रचार BJP को उत्तर पूर्वी दिल्ली में सूट करता है। मनोज तिवारी वहां से मैदान में है, पोलिंग हो गई है, कौन जीतेगा कौन हारेगा ये चार तारीख को पता चलेगा। हम अपने इस वीलॉग में वो तस्वीरें भी दिखा रहे हैं, उन दीवारों को भी दिखा रहे हैं जहां पर जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे के पोस्टर चस्पा किए गए हैं। अब जो पंजाब में चुनाव हैं एक तारीख को, वहां पर भी ऐसे पोस्टर्स लगे हैं, क्या उनका संज्ञान लेकर के चुनाव आयोग हटाएगा हमें नहीं पता। लेकिन हम चांद तक पहुंच गए हैं, हम नए भारत की बात करते हैं, हम डिजिटल india की बात करते हैं, हम 2047 तक विश्वगुरु बनने की बात करते हैं, पर विश्वगुरु बनाने वाली पार्टी 10 साल सत्ता में रहने के बाद भी भगवान राम का इस्तेमाल कर रही है, इस तरीके के झोले बांट करके दुकानों में किसमें लोगों को सामान दें ताकि जो एजेंडा है, जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे, ये एजेंडा उनका घर घर तक पहुंच जाए। उनको 10 साल बाद भी राम को आगे रख करके वोट मांगने की दरकार पड़ रही है। समझ में आ रहा है कि इस देश में हालात क्या हैं। मैं किसी पार्टी का समर्थक या विरोधी नहीं हूं, लेकिन मुझे तकलीफ है कि चुनाव आयोग और जो इस देश की स्वतंत्र संस्थाएं हैं वो कुछ चीजों पर अपनी आंखें बंद किए हुए हैं। उन्हें अपनी आंखें खोलनी होंगी और उनकी ही जो आदर्श आचार संहिता है, जो उनकी ही गाइडलाइंस हैं, जो उनके ही मानक हैं, उन मानकों के को फॉलो करवाने के लिए उन्हें ही कुछ सख्त कदम उठाने होंगे।
तमाम ट्वीट्स BJP के नेताओं ने किए राम मंदिर को लेकर के। अब राम मंदिर बन गया, राम मंदिर में सब दर्शन कर रहे हैं, राम मंदिर में के बनने से किसी को कोई तकलीफ नहीं है। BJP वाले भी जा रहे हैं, congress वाले भी जा रहे हैं, समाजवादी पार्टी वाले भी जा रहे हैं, सब जा रहे हैं दर्शन करने के लिए, हम सबके राम हैं। लेकिन राम के नाम पर वोट मांगना 1990 से लेकर के अब तक तीन दशक से ज्यादा बीत गए हैं, लेकिन BJP अब भी वोट मांगने के लिए भगवान राम के नाम का इस्तेमाल कर रही है। फिलहाल मैं फिर कह रहा हूं कि इस चुनाव में अगर किसी संस्था को अपनी नैतिकता को साबित करने का दारोमदार है तो वो चुनाव आयोग है। जनता ने क्या तय किया है वो 4 जून को पता चलेगा, हारे या जीते कोई भी, लेकिन नियम कानूनों में और उनके पालन में दोहरे मापदंड नहीं होने चाहिए। फिलहाल हम और कुछ तस्वीरें आपको दिखाते हैं जहां पर आपको पोस्टर्स नजर आएंगे, दिल्ली पूरी पटी हुई नजर आएगी, तमाम दीवारें पटे हुए नजर आएंगे और भगवान राम के लगे पोस्टर तो निकालने में सबको थोड़ा सा दबाव भी नजर आता होगा। तो फिलहाल हमने हमें ज़रूरी था कि कुछ वक्त बाद ही सही, लेकिन आपको इस प्रचार के बारे में हम बताना चाहते थे, इसलिए हम ये व्लॉग कर रहे हैं कि BJP ने किस तरीके से झोले बांटकर, पैकेट्स बांटकर जो राम को लाए हैं, हम उनको लाएंगे कि ये अपने इस एजेंडे को घर-घर तक पहुंचाया और चुनाव आयोग चुपचाप शांत मूक दर्शक बनकर इस पूरी गतिविधि पर आंखें मूंदे बैठा रहा। इस प्रचार पर जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे, इस प्रचार पर हमने पोलिंग वाले दिन ही उत्तर पूर्वी दिल्ली में कुछ लोगों से बात करी है, उनकी कुछ आवाजें आप सुनिए कि उनके इस BJP के इस प्रचार का लोगों में क्या प्रभाव है, लोग क्या कह रहे हैं, कि वो क्या मानते हैं कि BJP राम को लाई है और क्या इस पूरे प्रचार का असर उनकी वोटिंग पैटर्न पर पड़ेगा। जरा इन लोगों की कुछ बाइट सुनिए, उनकी बातें सुनिए जो हमने उनसे पूछा BJP के इस प्रचार को लेकर के।